तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को प्लीज लाइक और शेर करें और अगर आप चैनल पर नहीं है तो इसे सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन को प्रेस करना भी ना भूलें तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अलोवेरा हमारी हैल्थ स्किन और हेर के लिए किसी वर्दान से कम नहीं है अलोवेरा के बहुत सारे फायदे होते हैं अलोवेरा का प्रियोग एक पोस्टि का हर के रूप में होता है रोज सुबा इसके लगबख एक छोटे प्याले का सेवन करने से दिन भर शरीर में ताकत और स्वूर्टी बनी रहती है अलोवेरा हमारे शरीर की अंदरूनी सफाई करता है और हमारे शरीर को रुगाणों से मुक्त रखने में मदद करता है अलोवेरा का रेगलर सेवन करने से इसका रेगलर जूस पीने से बेनिफिट्स होते है अलोवेरा का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है अलोवेरा खून को शुद रखता है, हीमोगलोवीन की कमी को पूरा करता है और हमारे बलड सेल्स की संख्या को बढ़ाता है ये हमारे खून की कमी को दूर करता है और शरीर की रोगपरती रोगशमता को बढ़ाता है ये हमारे शरीर में बलड में शुगर लेवल को कंट्रोल रखता है ये दिल से समंदी रोग, जोडों के दर्द, मदुमे, यूरीन से समंदी समस्याओं को दूर करता है इसका रेगुलर यूज से लंबी उमर तक हम सुस्त रह सकते हैं अलोवेरा जूस कबच के लिए भी बहुती ज़दा बेनिफिशल होता है अलोवेरा जूस पीने से पीलिया मैं भी फाइदा पहुंचता है अलोवेरा हमारी स्किन के लिए भी बहुती ज़दा फाइदे मन्द होता है आम तोर पर आसानी से मिलने वाला एलोवेरा जेल स्किन के लिए बहुती ज़दा फाइदिमन होता है तोचा कि कई समस्याओं के लिए ये एक बहुती अच्छा और एक सस्ता उपाई है एलोवेरा स्किन की कई समस्याओं का समधान है वहीं ये तवचा को पोशन करने का भी काम करता है ये स्किन के लिए बहुती सस्ता और बहतरीन तरीका है ये स्किन को naturally moisturize करता है इसे vitamins, minerals, amino acids तत्थ पाए जाते हैं ये face को naturally glow देते हैं और हमारी स्किन को moisturize करते हैं अगर आपके face पर pimples हो गए हैं अगर आप चाते हैं कि pimples ना हो, चहरा बेदाग रहे तो आज से ही aloe vera को face पर लगाना start कर दे आज कल market में aloe vera gel juices easily मिल जाते हैं या फिर आप direct leaf से भी ले सकते हैं अगर आपके घर में aloe vera का plant है तो आप वहाँ से इसे direct ले सकते हैं इसमें anti-aging, antioxidant properties होती हैं जो हमारे face से wrinkles, जूरियों को हटा कर skin को जवाब बनाती हैं और skin को लंबे उमर तक young बनाई रखने का काम करती हैं aloe vera gel को या फिर direct plant से जो लिया हुआ aloe vera है उसे दिन में दो बार अपने face पर लगाएं और 15 मिनट तक अपने face पर रखें और उसके बाद face को normal water से wash कर लें यह आपकी skin को deeply moisturize करेगा face से wrinkles, pimples, dullness, darkness यह सभी problems जो हमारे face पर हो जाती हैं उनको दूर करके face को glowing और shiny और fair बनाएगा यह आपकी skin tone को भी improve करने में मदद करता है मगर इसके लिए आपको इसका regular use करना बहुत जरूरी है aloe vera gel को आप face face की तरह भी use कर सकते हैं यह एक बहुत ही अच्छा toner cleanser भी है जिनकी एडियां फट जाती है उन्हें aloe vera gel लगाने से फाइदा मिलता है जैसा कि आज कल हम देखते हैं कि हमारी lifestyle बहुत ही जदा खराब हो चुकी है जिसका effect हमारी hair पर भी आता है और हमारे बाल जढने लग जाते हैं रूखे हो जाते हैं बेजान हो जाते हैं दो मुहे हो जाते हैं तो aloe vera gel में vitamin A, C, E ये हमारे scalp को portion देते हैं और oily scalp से चुटकारा दिलाते हैं जिसे hair growth होने लगती है हमारे बालों की लंबाई बढ़ने लगती है बाल हमारे shiny होने लगते हैं जिनको गंजेपन की problem शुरू हो जाती है उनके लिए भी ये वर्दान के रूप में काम करता है उनको ने बालों में उगने में मदद करता है अलोविरा में vitamin A, C, E काफी मातरा में पाए जाते हैं ये सबी हमारे healthy cell growth को परमोट करते हैं इसमें मौझूद vitamin 12 और folic acid बालों को गिरने से रोकता है और hairs को shiny और चमकदार बनाता है hair की समस्या के लिए सरसो के तेल में एक चमच ऐलोविरा जेल लगाकर उसे थोड़ा गुन-गुना कर लें और फिर अपने scalp पर लगाएं और root से tip तक पूरे hairs पर लगाएं और एक घंटे तक इसी तरीके से oil को रहने दें उसके बाद hairs को wash कर लें इस तरीके से आप देखेंगे कि आपके hairs से dandruff की problem जो थी जो रुखापन था, दो मुहे बाल थे, गंजापन होने लगा था वो सभी में अराम मिल गया है, सभी ठीक होने लगे हैं धीरे-धीरे तो guys ये थे कुछ एलोविरा के फाइदे जो हमारी health skin और hair के लिए beneficial है और इनका use करके हम लंबे समय तक fit रह सकते हैं अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो please like कीजिए, share कीजिए और मेरी चैनल को subscribe करना ना भूले आप मुझे Instagram और Face पर भी follow कर सकते हैं Thank you